इस वीडियो में मैं आज आप लोगों को बताऊंगी कि किस तरीके से रूट्स निकालना है जिसकी डिग्री सिक्स हो। एंड एक और एग्जांपल मैंने लिया है, उसमें डिग्री जो है वो फोर है। So we will see and साथ के साथ complementary function किस तरीके से निकलेगा रूट्स निकालने के बाद, क्योंकि सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट टास्क इन दोनों क्वेश्चंस में रूट का ही था कि रूट किस तरीके से निकलेगा। सो रूट निकालने के बाद I will tell you कि complementary functions उन रूट्स के फिर कैसे बनेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, डिफ्रेंशिएट किया गया है y को six time with respect to x minus a to the power six minus y is equals to zero. अगर आप इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाओगे which is जैसे कि d stands for differentiation, d का मतलब डिफ्रेंशिएशन होता है, तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम, d की पावर सिक्स माइनस ए की power six y is equals to zero. ये मैंने सिम्बॉलिक फॉर्म लिखी है, तो इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या होगी, डी की जगह पर एम आ जाएगा, सो एम की पावर सिक्स माइनस ए की power six is equals to zero. हमने क्या किया कि एम की पावर सिक्स को m square to the whole power cube करके लिख लिया और ए की पावर सिक्स को minus a cube to the power square करके लिख लिया। सॉरी, यहाँ पर स्क्वायर होगा, यहाँ पर क्यूब होगा। अब हम a cube minus b cube की आइडेंटिटी यहाँ पर लगाएंगे। आप ब्रैकेट के अंदर स्क्वायर कर लो और यहाँ पर क्यूब कर लो। सो आइडेंटिटी क्या होती है, एम स्क्वायर मतलब a minus b, this is equals to, sorry यहाँ पर लिख भी रखा है मैंने, ए इस ब्रैकेट में then a square plus a b plus b square. So यहाँ पर हम इसकी आइडेंटिटी लगाएंगे तो ये हमें मिल जाएगा। अब इस सिर्फ हम इस सेक्टर को उठाएं, that is m square minus a square, तो कौन सी आइडेंटिटी है ये, a square minus b square की, which is equals to a plus b, this is equals to a plus b and a minus b. तो यहाँ से हमें दो रूट्स मिल जाएंगे, एम प्लस ए और एम माइनस ए से दो रूट्स मिल गए, m is equals to plus minus a. तो छः में से जो छः डिग्री की है तो छः रूट्स मिलने चाहिए थे, इसमें से दो रूट्स तो हमें यहाँ मिल गए, चार रूट्स अभी हमें निकालने हैं जो कि हमें मिल जाएंगे इसके दूसरे वाले फैक्टर से। ये जो है एम की power four plus m square a square plus a to the power four is equals to zero. और इसको निकालने के लिए हमने क्या किया कि एम स्क्वायर को हमने you let कर लिया, तो ये इक्वेशन जो है रिड्यूस हो जाएगी u square plus a square u plus a to the power four is equals to zero. And यहाँ पे हम क्वाड्रेटिक के तरीके से ही निकाल सकते हैं क्योंकि कॉम्प्लेक्स रूट निकलेंगे अब इसमें, तो आप चाहो तो split, uh, splitting the middle term वाला जो मेथड है, मिडिल टर्म को स्प्लिट करके देख सकते हो, बट वो होगा नहीं क्योंकि कॉम्प्लेक्स रूट बनने हैं इसमें, आपको फैक्टर्स ऐसे नहीं मिलेंगे। तो हमने, अ, डिस्क्रिमिनेंट जो फॉर्मूला है उसको अप्लाई करा है यहाँ पर, तो कंपेयर करने पे ए की वैल्यू वन, बी की value a square and c की value a to the power four मिलेगी।
एंड हमने फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दिया। इसको आगे सॉल्व करेंगे। A to the power four जो है वो ब्रैकेट से जब आप अंडर रूट से जब आप कॉमन निकालोगे तो पहले तो यहाँ पर ही कॉमन ले लो ए की पावर फोर करके माइनस दिस. जब इसको आप अंडर रूट से बाहर निकालोगे तो ए की पावर स्क्वायर हो जाएगा और ए की पावर स्क्वायर मैंने इस पूरे में से कॉमन लिया हुआ है, तो, अ, ब्रैकेट में बचेगा minus one plus minus two और under root one minus four. So this will be minus three और अंडर रूट के अंदर माइनस नेगेटिव साइन है तो आयोटा वो जो है बाहर आ जाएगा। अब यू की वैल्यू ये आ गई। अब क्योंकि यू को हमने एम स्क्वायर लेट किया हुआ था तो आगे जो है हम इसको चे-, रिप्लेस कर देंगे वापस से। अगर आप देखो तो यहाँ पर ही आपको दो रूट्स जो है पहले हम अलग-अलग कर लेते हैं। Just a second. Okay, so अब हम इसको अलग-अलग करके लिख लेंगे। जैसे कि प्लस माइनस है ना, तो यहाँ से दो रूट्स बन रहे हैं पहले, तो यू का पहला रूट जो बन रहा है प्लस में और जो नेगेटिव रूट बन रहा है वो ये। तो इसको हम बाद में सॉल्व करेंगे क्योंकि अभी हमें इसी से दो रूट मिलने वाले हैं। जब हम यू की जगह पर एम स्क्वायर पुट करेंगे, वापस इसको रिप्लेस करेंगे, तो दो रूट यहाँ से मिल जाएँगे और दो रूट यहाँ से मिल जाएँगे। चार रूट्स हो गए जो कि कॉम्प्लेक्स है और दो रूट आपके वो रियल वाले हो गए, तो टोटल सिक्स रूट्स हो गए क्योंकि जो डिग्री थी इक्वेशन की वो भी सिक्स थी, तो सिक्स रूट्स एग्जिस्ट करेंगे। तो यहाँ पर u को हमने एम स्क्वायर जो है पुट कर दिया। आप जब m की वैल्यू निकालोगे तो plus minus whole under root आ गया, जिससे दो रूट निकालने वाले हैं। इसको फर्दर जब आप सॉल्व करोगे सो हमने, अ, अंडर रूट की जगह पर इसकी पावर हाफ कर दी। एंड कॉम्प्लेक्स का जो रूट होता है वो किस फॉर्म में होता है, cos theta plus iota sine theta. And इसको हमने like it is minus one by two, so मैंने कॉस वन ट्वेंटी लिख दिया। अ, कॉस वन ट्वेंटी की value minus one by two होती है और ये हमने लिख दिया root three by two, uh, root three by two की वैल्यू साइन वन ट्वेंटी, क्योंकि this is theta and theta should be same. यहाँ पर मैंने वन ट्वेंटी लिया है इसलिए मैंने यहाँ पे वन ट्वेंटी साइन में भी ले रखा है। ऐसा नहीं है कि रूट थ्री बाई टू और किसी की वैल्यू नहीं बन रही साइन पे, बट हमारा थीटा दोनों पे जो थीटा की वैल्यू है दोनों की सेम होनी चाहिए। देन पावर हाफ आ जाएगा। We have a formula cos theta plus iota sine theta की पूरी पावर अगर हम होल पावर एन करते हैं तो वो एंगल में मल्टीप्लाई हो जाता है। So it will be cos n theta plus iota sine n theta. अब जब इसको हम इधर शिफ्ट करेंगे तो हाफ करने पे ये भी सिक्सटी हो जाएगा, ये भी सिक्सटी हो जाएगा। कॉस सिक्सटी और ये प्लस माइनस ए कर दिया हमने क्योंकि ए स्क्वायर को जब आप बाहर निकालोगे तो ए आ जाएगा, तो plus minus a. So m की value plus minus a, cos sixty की वैल्यू हाफ और साइन सिक्सटी की value root three by two. Okay, एंड ये हमने लिख लिया। देन यहाँ से जब आप प्लस माइनस अलग अलग करोगे तो दो रूट्स मिल रहे हैं, तो पहला रूट पॉजिटिव वाला हमने ले लिया ए बाई टू प्लस में आयोटा, ये ए अंदर जब मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट थ्री बाई टू ये आ गया। इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, काफ़ी सारी फॉर्म्स में मैंने लिखा हुआ है सो दैट आप कंफ्यूज ना हो। ये भी फॉर्म मतलब कि आपने एक बार पॉजिटिव में जब लिया ऐसे लिख लो, या हाफ कॉमन लेकर a plus iota root three by a लिख लो, या पूरा ही ए बाई टू कॉमन ले लो, सो ये आपकी चॉइस है। सेकंड वाले रूट की बात करें तो वो एक पॉजिटिव में ले लिया, अब नेगेटिव की बारी है, so minus half a plus में iota root three by a, या फिर आप अंदर सिंपली आप ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करके भी लिख सकते हो। तो दो रूट्स यहाँ से निकल गए। अब ये जो दूसरा वाला केस था, ये वाला केस जो हमें सॉल्व करना है उसको और देख लेते हैं। So m is equals to plus minus कर दिया, जब आप यू की जगह पर एम स्क्वायर पुट करोगे तो एम की वैल्यू निकालने पे plus minus whole under root यहाँ पर आ गया, ए स्क्वायर को ब्रैकेट के बाहर किया तो plus minus a, and then इसकी फिर से हम वैल्यूज़ लिख लेंगे कॉस और साइन की फॉर्म में, that is cos 120 and sine 120, half कर दोगे तो 60 60 दोनों में आ जाएगा और इनकी वैल्यूज़ को हमने यहाँ लिख लिया। ओके, देन यहाँ से दो रूट्स निकल जाएंगे। एक बार मैंने ये पॉजिटिव वाला लिया हुआ है, देन एक बार इसको आगे फर्दर मैंने सॉल्व किया है। कैसे भी लिख सकते हो, तीनों फॉर्म्स मैंने लिखी हुई हैं, लाइक एक में सिर्फ ए कॉमन लिया है, then a by two next वाले में कॉमन लिया है, देन थर्ड वाले में वन बाई टू लिया है, सारे एक ही बात है। देन नेक्स्ट वाले में पॉजिटिव वाला ले लिया यहाँ तक, अब नेगेटिव वाला ले रखा है, m is equals to minus a this, और सिंपल सॉल्व करके लिखा हुआ है। तो टोटल सारे रूट्स हो गए। एंड जब आप इसका complementary function निकालोगे तो वो इस तरीके से लिखा जाएगा, क्योंकि दो रियल रूट एग्जिस्ट कर रहे थे m is equals to plus minus a, तो वो इस तरीके से आ जाएंगे। बाकी के जो चार रूट्स थे वो कॉम्प्लेक्स में थे, आयोटा था उसमें, तो उनको लिखने का तरीका ये हो जाएगा। ठीक है, तो एक्सपोनेंशियल में हम रियल पार्ट लिखते थे, ये रियल पार्ट इधर आ जाएगा और कॉस और साइन के एंगल में आपका इमेजनरी पार्ट आ जाएगा। ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ, तो हम इसको ज़्यादा डीपली नहीं डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अब पावर यहाँ पर फोर है, इसको देखिए किस तरीके से सॉल्व करना है। सो, सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, जो पॉजिटिव है इसको नेगेटिव की फॉर्म में लाइक माइनस और माइनस करके लिखोगे तो वापस से वो क्या बन जाएगा, प्लस। सो नेगेटिव और नेगेटिव वन करके लिख दिया। अब माइनस वन जो है उसकी आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, तो इस माइनस वन को हमने रिप्लेस कर दिया आयोटा स्क्वायर से और इसको हम पावर में साथ में इंक्लूड कर ले रहे हैं, मतलब आयोटा ए स्क्वायर और इसकी पावर स्क्वायर करेंगे तो फिर से यही आ जाएगा। अब हम आइडेंटिटी अप्लाई कर सकते हैं a square minus b square की, so m a plus b a minus b is equals to zero. आपको यहाँ से दो रूट मिल जाएंगे और दो रूट यहाँ से मिल जाएंगे, टोटल चार रूट्स हो गए क्योंकि डिग्री भी चार की ही है। So this is equals to zero. इसको आप राइट हैंड साइड पे शिफ्ट करोगे तो माइनस आयोटा ए स्क्वायर और एम की वैल्यू निकालोगे तो plus minus and, um, Under root I minus iota a square और ये आपका जो बाकी के जो दो रूट्स जहाँ से निकलेंगे ये हमने लिख दिया। इसको शिफ्ट किया ये पॉजिटिव में एंड दिस आगे जब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे सो अभी हमने इसको ए एंड बी नाम दे दिया है। जब आप ए स्क्वायर को अंडर रूट से निकालोगे तो ये ए हो जाएगा, यहाँ से भी ये ए हो जाएगा, ठीक है। माइनस अंडर रूट में अभी स्टिल माइनस आयोटा है, माइनस अंडर रूट में माइनस वन इज तो आयोटा होता है। अब हमारे पास इस तरीके से दो वैल्यूज़ आ रही हैं, तो हम क्या करेंगे, इसकी इस वाली वैल्यू और इस वाली वैल्यू को पहले कैलकुलेट करेंगे और इसकी वैल्यू जो है ए और बी में पुट कर देंगे। आप देखिए हमारे पास अगर हम वन प्लस आयोटा का होल स्क्वायर करते हैं तो a plus b whole square की आइडेंटिटी लग जाएगी, that is one plus iota square plus two iota. Iota square की वैल्यू माइनस वन होती है तो आपस में कैंसिल हो जाएगी और two iota as it is. So one plus iota whole square is equals to किसके इक्वल होता है, टू आयोटा के। सिमिलरली अगर हम वन माइनस आयोटा का होल स्क्वायर निकालते हैं तो आइडेंटिटी लगाओ, सॉल्व करने पे आपको मिलेगा minus two iota. Okay, so iota आगे की वही दोनों वैल्यूज जो है कैंसिल हो जाएंगी। अब हमें क्या चाहिए, इसको आगे हम सॉल्व करेंगे, देन इसको भी सॉल्व करेंगे to get the value of minus iota whole under root and under root iota. ये हमने ले लिया। यहाँ पर स्क्वायर था ना, इधर शिफ्ट करोगे तो अंडर रूट में हो जाएगा, तो ये आ गया। प्लस माइनस का केस होता है, बट इसमें ऑलरेडी आपको चारों केसेस मिल जाएंगे प्लस माइनस के लिए, इसलिए हमने जो है साइन इग्नोर किया हुआ है। आगे आप सॉल्व कर रहे हो तो प्लस माइनस तो आपको मिल ही रहा है। सो ये हो गया whole under root two iota. इसको आप कैसे लिख सकते हो, अंडर रूट टू को अलग लिख दिया और अंडर रूट आयोटा को अलग लिख दिया, क्योंकि हमें इसकी वैल्यू चाहिए। तो इसको इस साइड शिफ्ट कर दोगे तो डिवाइड में चला गया। सेम यहाँ पर, यहाँ पर स्क्वायर था, इधर शिफ्ट किया अंडर रूट में आ गया। देन फिर से वही बात कि प्लस माइनस का केस आप छोड़ दो, क्योंकि साइन आपको दोनों मिलेंगे ही इस साइड। देन इसको मैंने अलग अलग करके लिख लिया और यहाँ से माइनस आयोटा की वैल्यू निकाल रहे हैं। इन दोनों वैल्यूज़ को निकालने का जो मोटिव है वो यहाँ पर पुट करना है, क्योंकि ये हमारे रूट्स हैं, ठीक है। And then under root two को जब आप शिफ्ट करोगे डिवाइड में चला गया, दोनों की वैल्यूज़ आ गई। हम इन दोनों की वैल्यूज़ को रूट में पुट कर दिया तो ये आ गया आपके पास, ठीक है। तो फोर रूट्स हो गए, टू आपको यहाँ से मिल रहा है और टू आपको यहाँ से मिल रहा है, टोटल फोर। एंड रूट्स का पार्ट तो हो चुका है कि किस तरीके से आपको कैलकुलेट करना है रूट। सो बेस्ट वे है सिक्स और फोर डिग्री का, अगर सिंपल आपको कांस्टेंट टर्म के साथ गिवन हो तो। कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन किस तरीके से निकलेगा फिर इसका, अब आपके जो रूट्स हैं वो चारों के चारों कॉम्प्लेक्स हैं, तो कॉस और साइन वाला फॉर्म आ जाएगा। इधर आपका रियल पार्ट, इधर भी real part, and then cos and sine and cos and sine, इधर आपका इमेजनरी पार्ट आएगा। सो ये इस वे से हम इसके कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन को लिख सकते हैं। आई होप दोनों एग्जाम्पल्स क्लियर हैं, बट इन केस कोई भी डाउट हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस मैंने अपलोड की हैं, complementary function and particular integral, वो सारी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी डिफरेंशियल इक्वेशन की। एंड बस इतना ही, थैंक यू, बाय बाय।